सब्सक्राइब कीजिए S D M public school channel को और बेल आइकन को दबाइए।
नमस्कार बच्चों, जीवन मूल्य कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा एक का पाठ नंबर ग्यारह पढ़ेंगे, जिसका नाम है गुरु की सीख। क्या नाम है बच्चों? गुरु की सीख। आप सभी बच्चे विद्यालय जाते हैं और आपको विद्यालय में कौन पढ़ाता है? गुरु, यानी जो भी अध्यापक या अध्यापिका आपको school में पढ़ाती हैं उनको हम गुरु भी कहते हैं। तो आपके जो गुरु हैं वो आपको अच्छी-अच्छी बातें सिखाते हैं, आपको पढ़ना लिखना सिखाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही हम आज एक गुरु की सीख के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए आरंभ करते हैं। सभी बच्चे अपनी अपनी बुक खोल लेंगे और जैसे जैसे हम पढ़ रहे हैं आपकी उंगली, जैसे यहाँ पर हमारी उंगली चल रही है, आपकी भी उसी तरह चलेगी, ठीक है। चलिए, विद्यालय में गुरुजी हमें अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं। वे हमें बताते हैं कि क्या अच्छा है और क्या बुरा। वे ही हमें लिखना पढ़ना सिखाते हैं। वे बच्चों से बेहद प्यार करते हैं। तो बच्चों, आपके जो अध्यापक हैं वे भी आपको अच्छी अच्छी बातें सिखाते होंगे और आपसे बहुत प्यार भी करते हैं। एक दिन गुरुजी ने अपने बच्चों को बताया, यदि हम प्रतिदिन एक अच्छा कार्य करते हैं तो भगवान भी हमें हमसे प्रसन्न होता है। यानी अगर हम रोज एक नेक कार्य करें, यानी अच्छा, तो भगवान हमसे क्या होंगे? प्रसन्न होंगे, यानी खुश होंगे। किसी दीन दुखी की सहायता करना, भूखे को खाना खिलाना, कठिनाई में किसी की सहायता करना, ये सभी नेक कार्य हैं। तो बच्चों, नेक कार्य कौन-कौन से होते हैं? दीन दुखी की सहायता करना, ठीक है, भूखे को खाना खिलाना, ये भी एक नेक कार्य होता है। और कठिनाई में किसी की सहायता करना, कठिनाई मतलब मुसीबत, जब कोई व्यक्ति या मनुष्य मुसीबत में होता है तो हमें उसकी सहायता जरूर करनी चाहिए। तो ये सभी कार्य कैसे कहलाते हैं? नेक कार्य। सभी बच्चों ने गुरुजी की बात ध्यान से सुनी। अगले दिन की बात है कि राजू, मोहन, राजेश, हरीश और श्रीतिज विद्यालय आ रहे थे। तो बच्चों, कितने बच्चे विद्यालय आ रहे थे? राजू, मोहन, राजेश, हरीश और श्रीतिज, यानी पाँच बच्चे। उन्होंने देखा कि सड़क के किनारे एक बूढ़ा अंधा व्यक्ति खड़ा है, वह देख नहीं सकता, इसलिए सड़क पार करने में डर रहा है। राजू, मोहन, राजेश और हरीश ने उसकी ओर देखा। तो बच्चों, जो चार बच्चे थे, राजू, मोहन, राजेश और हरीश, उन्होंने उस बूढ़े की तरफ देखा पर उसकी कोई सहायता नहीं की। उन्हीं बच्चों में क्षितिज भी था। उसे भी school पहुँचने की जल्दी थी, परंतु वह उस बूढ़े व्यक्ति के पास पहुँचा और बोला, बाबा जी आइए मैं आपको सड़क पार करवा दूँ। तो बच्चों, उन पाँचों बच्चों में कौन सा बच्चा उनके पास गया, बूढ़े के पास? क्षितिज। और उसने क्या कहा उनसे? आइए मैं आपको सड़क पार करवा दूँ। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। जीते रहो बेटा, भगवान तुम्हें सुखी रखे। किसने कहा बच्चों? उस बूढ़े व्यक्ति ने। बूढ़े अंधे व्यक्ति ने उसे आशीर्वाद दिया। क्षितिज ने उनकी लाठी पकड़ी और आगे आगे चल दिया। थोड़ी ही देर में उन्होंने सड़क पार कर ली। बूढ़े व्यक्ति ने क्षितिज को धन्यवाद दिया। तो बच्चों, जब क्षितिज ने उस बूढ़े व्यक्ति को सड़क पार करवा दी तो उस बूढ़े व्यक्ति ने पहले तो उसको आशीर्वाद दिया और बाद में धन्यवाद भी कहा। क्षितिज अपनी कक्षा में सबसे देर से पहुँचा। कक्षा की पढ़ाई वो शुरू हो चुकी थी, यानी कक्षा की जो पढ़ाई थी क्या हो चुकी थी? शुरू हो चुकी थी। उसने कक्षा के कमरे के दरवाजे पर खड़े होकर पूछा, गुरुजी क्या मैं अंदर आ सकता हूं? बच्चों, जब आप कक्षा से बाहर जाते हैं तो अंदर आने के लिए आप उनसे आज्ञा मांगते हैं। इसी तरह से क्षितिज ने जब वो देर से विद्यालय पहुंचा तो कक्षा में जाने से पहले उसने गुरुजी से आज्ञा मांगी, यानी क्या कहा, क्या मैं अंदर आ सकता हूं? क्षितिज कुछ देर से क्यों आए हो? यानी जो क्षितिज था वो देर से आया तो गुरुजी ने क्या पूछा, तुम देर से क्यों आए हो? तुम्हारे सभी साथी तो समय पर आ गए, पर तुम कहाँ रह गए थे? गुरुजी ने पूछा। अब क्षितिज क्या कहता है बच्चों, गुरुजी जब हम विद्यालय आ रहे थे तो रास्ते में मैंने देखा कि एक बूढ़ा अंधा व्यक्ति सड़क के एक किनारे पर खड़ा है। वह बार-बार सड़क पार करने की कोशिश करता, मगर गाड़ियों के आने जाने की आवाज सुनकर रुक जाता। सभी आने जाने वाले लोग उसकी तरफ देखते जरूर थे, पर किसी ने उसकी सहायता नहीं की। मैंने उसे सड़क पार कराई, इसलिए मुझे यहाँ आने में देर हो गई। तो बच्चों, जब क्षितिज के गुरु ने उससे पूछा कि आपको देर कैसे हो गई, तो बच्चों क्षितिज ने पूरी कहानी सुनाई कि वो देर क्यों हुआ। क्षितिज ने उत्तर दिया। क्षितिज की बात सुनकर गुरुजी थोड़ा मुस्कुराए और बोले, शाबाश बेटा, तुमने बहुत ही नेक काम किया है। मुझे पता है कि तुम्हारे साथ तुम्हारे और मित्र भी थे, परंतु उन्होंने उसकी ओर जरा भी ध्यान नहीं दिया। गुरुजी की बात सुनकर राजू, मोहन, राजेश और हरीश को बहुत शर्म आई। क्यों शर्म आई? क्योंकि उन्होंने उस बूढ़े व्यक्ति की मदद नहीं की थी, यानी उनको देख तो लिया था लेकिन उसकी मदद नहीं की। गुरुजी ने बताया, भगवान उन्हीं से प्यार करता है जो उसके बनाए मनुष्यों से प्यार करते हैं, अतः हमें बड़े बूढ़ों की सेवा करनी चाहिए।
उनके प्रति अच्छा व्यवहार करना चाहिए और उनकी सहायता भी करनी चाहिए। उन्होंने सतीश को अपने पास बुलाया और उसे एक उपहार दिया। तो बच्चों, अगर हम कोई नेक काम करते हैं तो हमें उसके बदले में आशीर्वाद भी मिलता है, धन्यवाद भी मिलता है और कभी-कभी हमें उपहार भी मिल जाता है। इसलिए बच्चों, हमें अपने जीवन में प्रतिदिन एक अच्छा कार्य जरूर करना चाहिए, चाहे वो घर हो या बाहर। आप जरूरी नहीं है बच्चों कि आप नेक काम घर से बाहर ही करेंगे, आप घर में रहकर भी प्रतिदिन एक अच्छा कार्य कर सकते हैं। गुरुजी की बताई बातों को ध्यान से सुनना चाहिए और उनकी दी गई सीख पर अमल करना चाहिए। तो बच्चों, ये था हमारा पाठ गुरु की सीख। तो इस पाठ से आपने क्या सीखा? इस पाठ से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें हर दिन यानी प्रतिदिन एक अच्छा कार्य यानी नेक कार्य जरूर करना चाहिए, चाहे हो हम अपने घर से बाहर हो या घर के अंदर। ठीक है बच्चों।